नमस्कार दोस्तों, जैसे जैसे गर्मियों का मौसम स्टार्ट होता है ना, मार्केट के अंदर पाउच फिलिंग की, बोतल फिलिंग की मशीनें बेचने वाले धड़ाम से आ जाते हैं और उनका सबका कॉन्सेप्ट एक ही रहता है। टाइमर लगा दिया, कंप्रेसर या पंप सेट लगा दिया और मशीन आपको पकड़वा दी। लेकिन मशीन के अंदर कुछ यूनिक, कुछ नया कोई नहीं कर रहा है। और आज के टाइम में हमने मार्केट में पिछले पाँच से सात साल से हम भी पाउच फिलिंग की मशीनें बेच रहे हैं और हमने रिसर्च करके एक ऐसी मशीन तैयार की है जो कि ऑल ओवर इंडिया में उस टाइप की मशीन आपको कहीं पर भी नहीं मिलेगी। उस मशीन में टोटली आठ खूबियाँ ऐसी दी गई है कि आप पूरे मार्केट को चाँद मार लो, सर्च कर लो, आपको वो मशीन और उस मशीन में जैसी खूबी है आपको ऑल ओवर इंडिया में किसी भी मैन्युफैक्चरर के पास, रिटेलर के पास, होलसेलर के पास या रीसेलर के पास में वो मशीन नहीं मिलेगी। ओनली फॉर वो मशीन आपको righthuman कंपनी के यहीं से मिलेगी। अब बात करते हैं कि वो खूबियां क्या रहने वाली है, कौन-कौन सी वो खूबियां रहने वाली है जो इस मशीन को दूसरी मशीन से अलग करती है, बिल्कुल ही अलग करती है। और आपके मन में आ रहा होगा कि मैं मशीन तो कहीं और से खरीद रहा हूं और खूबियां आपकी देख रहा हूं, तो आप एक बार इस वीडियो को कंप्लीटली देख लो, उसके बाद में अपने डिसाइड करो, अपने मन से डिसाइड करो मैं सही मशीन खरीद रहा हूं या नहीं खरीद रहा हूं। ऐसा तो नहीं है कि मैं मशीन का पैसा भी ज्यादा दे रहा हूं और मशीन में उस टाइप की खूबियां भी नहीं है जैसे कि आज के जनरेशन में होनी चाहिए, क्योंकि आज का जो वक्त है ना वो भरोसे का है और उसके अलावा ट्रस्ट का भी है और उसके अलावा न्यू टेक्नोलॉजी का भी है। तो बात करते हैं कि वो आठ खूबियां कौन सी रहने वाली है। अपनी मशीन के अंदर जो पहली खूबी रहने वाली है वो है काउंटिंग की खूबी, यानी कि आप जो भी मशीन खरीद रहे हो उसके अंदर आपने दिन का अंदर कितना प्रोडक्शन किया उसकी काउंटिंग होती है या नहीं होती है। क्योंकि ऐसा तो नहीं है कि आपने मशीन ले ली और आ, वो मशीन आपने किसी वर्कर को रख के दे दी, चार मशीन आपने ले ली, चार वर्कर को लगा दिया कि भैया इसे पाउच पैक कर लो, बोतल पैक कर लो, लीची बोतल पैक कर लो, और कोई बोलेगा मैंने 500 पैक कर ली, कोई बोलेगा 700 पैक कर ली, कोई बोलेगा 800 पैक कर ली, कोई बोलेगा मैंने 2000 पैक कर ली। आप कैसे पता करोगे कि उसने कितनी एक्चुअल में पैक की है? तो आप मशीन खरीदने से पहले मशीन जो बेच रहा है, सेल आउट कर रहा है, उसे डायरेक्ट पूछो क्या आपकी मशीन काउंटिंग कर रही है या नहीं कर रही है, क्योंकि जो हमारी मशीन है वो काउंटिंग करेगी। मैं आपको लाइव बताऊंगा, जस्ट बताऊंगा कि वो मशीन काउंटिंग कैसे करेगी। अभी उससे पहले मैं आपको बता दूं इस मशीन की जो बाकी की खासियत है, जैसे कि स्टील बॉडी की है, क्या क्या इसके अंदर खासियत है, कैसी क्या साइज वगैरह रहेगी, कितने में आएगी, ये लास्ट के पॉइंट रहेंगे। सबसे पहले पॉइंट अपना रहता है कि जो हमने कंट्रोलर बनाया इसकी क्या खासियत है। तो इसकी खासियत, पहली खासियत है काउंटिंग ये मशीन करती है कि आपने कितने पाउच भरे, कितनी बोतलें भरी, कितने नोजल सेट के, सब कुछ ये काउंटिंग करती है। तो इसके लिए हमने स्पेशल काउंट का एक ऑप्शन बटन दे दिया है, जिसके अंदर आप पर डे इस मशीन से कितना प्रोडक्शन ले रहे हो उसकी ये प्रॉपरली काउंटिंग करेगी। जैसा कि काउंट वाले बटन को मैं जैसे ही प्रेस करता हूँ आप देखोगे यहाँ पर अभी आ रहा है 46, यानी अभी तक इस मशीन ने 46 बोतलें पैक की हुई है, बोतलें भरी हुई है। अब अगर मैं इस मशीन को एक बार रन करता हूं, आप देखना जैसे कि मैंने ले लिया है, इस मशीन को मैं रन कर देता हूं इस स्विच से, तो ये कर लिया। अभी मैं इस काउंटिंग के वापस करता हूं तो ये हो गया 47, यानी एक बार आपने रन कर लिया है। अब दोबारा मैं इस मशीन को वापस ऑपरेट करता हूँ, ये मैंने कर लिया, शुरू हो गई है। ये वापस काउंट पे बटन करूंगा तो ये हो गया 48। अभी तक अपने काउंटिंग कितना हुआ 48। अब मैं इस मशीन के अंदर लगातार आठ बार दबा देता हूं। आठ बार दबाने के बाद में कितना काउंटिंग होता है देखते हैं। एक बार, दो बार, तीन बार, चार बार, पांच, छह, सात और ये हो गया आठ। यानी कि अपने पहले काउंटिंग कितनी थी 48 प्लस 8 यानी 56 काउंटिंग होनी चाहिए। काउंट किया 56 काउंट हो गया, यानी कि ये मशीन काउंटिंग करती है। और इस मशीन की खासियत ये है कि इसके दोनों साइड में कंट्रोलर लगे हुए हैं। यहां से जो भी आप भरोगे उसकी काउंटिंग अलग करेगा, पीछे की साइड में जो कंट्रोलर लगा हुआ है उसकी काउंटिंग वो अलग कर लेगा, यानी कि दोनों सेपरेट काम करती है। पहली खूबी हो गई। अब बात करते हैं इस मशीन की दूसरी खूबी, या आपको जहां से मशीन खरीद रहे हो उन्हें पूछना है कि ये दूसरा भी आपकी मशीन के अंदर खूबी है या नहीं है। तो दूसरी खूबी रहने वाली है कंप्रेसर की। अगर उन मशीनों में कंप्रेसर लगा हुआ है तो उसकी स्पीड कम या ज्यादा हो जाएगी, उसका फ्लो का जो स्पीड है ना, टॉर्क है ना, वो कम या ज्यादा हो जाएगा। क्योंकि आज के टाइम में जितनी भी pouch filling machine, bottle filling मशीनें बेच रहे हैं, सभी लोग बोलते हैं कि हमारी मशीन के अंदर कंप्रेसर लगा हुआ है, लेकिन एक्चुअल में उनके अंदर पंप सेट लगा हुआ है। क्योंकि अगर कंप्रेसर लगा हुआ है तो उसकी स्पीड को कम या तेज कर सकते हैं। अब आप बोलोगे स्पीड कम या तेज से क्या बेनिफिट है, तो उसका बेनिफिट ये है कि अगर स्पीड कम या तेज होगी तो पाउच के लिए स्पीड फुल चाहिए, टॉर्क फुल चाहिए, ताकि पाउच फुल टाइट हो जाए। लेकिन बॉटल के लिए स्पीड बहुत ही कम चाहिए, क्योंकि अगर बॉटल के लिए स्पीड ज़्यादा हो जाएगी आपका जूस बाहर फेंकने की, तो वो जूस बहुत सारा बाहर गिर जाएगा। आपने देखा होगा कहीं कहीं आपने वीडियो देखते हैं तो उनका जूस है ना, जब वो भरते हैं ना बोतल तो जूस बाहर गिरता है। तो उससे क्या होता है कि आपका जो नुकसान हो जाता है, जूस बाहर गिरता है तो 20 पैसे का नुकसान हो, 30 पैसे का नुकसान हो, लेकिन बड़े लेवल पे जब करते हैं ना, दिन की 5000 बोतलें बना दी, 20 पैसे के हिसाब से दिन का 1000 रुपये का नुकसान हो गया, और ये नुकसान बहुत ज़्यादा होता है। तो यही बचत करने वाले अगर उनकी मशीन में कंप्रेसर लगा हुआ है तो ये नुकसान नहीं होगा। अब मैं लाइव करके बताता हूं कि ये कंप्रेसर कैसे काम करता है। तो इसका अपने लाइव वीडियो के अंदर टेस्ट करते हैं कि कंप्रेसर कैसे वर्क करता है अगर एक्चुअल में कंप्रेसर लगा हुआ है। तो मैं जैसा कि मैंने लीची बोतल के लिए इसका टाइम सेट कर लिया है, अभी कंप्रेसर, अभी मैंने इसका जो कंप्रेसर है ना वो फुल स्पीड पे है, तो उससे क्या होगा कि जूस है ना बाहर गिरेगा झाग बन के, लेकिन जूस एक्चुअल में 180 एम एल ही आएगा, लेकिन वो जूस झाग बन के बाहर निकलेगा, क्योंकि फुल प्रेशर से जूस बाहर निकलेगा। तो आप देख सकते हो ये मेरे पास जरीकन है, ये पूरा एम्प्टी है, इसके अंदर कुछ भी नहीं है, पूरा एम्प्टी जरीकन है। अभी मैं इसके अंदर ये ले लेता हूँ और बोतल का ये कर दिया मैंने, ये डाल दिया अंदर, इतना रख दिया और इस प्रेशर कर दबा दिया। ये देख लो, ये पूरा झाग बन के बाहर आ गया, जूस जूस पूरा बाहर आ गया और बोतल अपनी इतनी भरी और इतना जूस बाहर आ गया। और ये इतना जूस बाहर आ गया ना, ये बहुत ज़्यादा होता है बल्क लेवल पर, और ये नीचे गिरेगा पूरा वेस्टेज हो जाएगा। अभी इसी मशीन का जो कंप्रेसर है ना, उसकी स्पीड को स्लो कर देता है, जिससे क्या होगा कि एक भी बूंद आपकी बाहर नहीं गिरेगी। और अगर उसका आपको लाइव देखना है तो आप एक बार अब वापिस मैं आपको बता देता हूँ, जैसा कि ये मैंने खाली जरीकन ले लिया है और इसके अंदर इसकी स्पीड को एक बार डाल देते, जूस डाल देते। आप इसकी फ्लो देखो, बहुत तेज फ्लो आ रहा है इसका जूस का, आप देख सकते हो। एक बार आप वापस फ्लो देखना इसका, ये देखो बहुत ज़्यादा तेज फ्लो आ रहा है, ताकि उसे झाग बनेगा, क्योंकि इसके साथ में कंप्रेसर हवा के साथ में जूस को फेंकता है। अभी मैं जो इसकी स्पीड है ना उसको कम कर देता हूँ। इस भी इसकी स्पीड को, कंप्रेसर की स्पीड को कम करने के लिए इसके अंदर फिल स्पीड का एक बटन दिया हुआ है, काउंट का बटन आपको समझ में आ गया, फिल स्पीड का। तो फिल स्पीड के बटन को जैसे ही मैं प्रेस करता हूँ, 99 यानी फुल किया हुआ है, इसको अपने कम कर देते एडिट करके, तो ये पहले एडिट कर लेते हैं 9 को, इसको लेकर चले जाते हैं अपने 50 कर लेते हैं। अपने जो कंप्रेसर की स्पीड है ना उसको 50 कर लिया। अभी आप लोगों ने देखा कि अभी जो कंप्रेसर का स्पीड 99 पे किया हुआ था, फुल किया हुआ था, अभी उसका 50% कर दिया, यानी 50 पे उसका स्पीड टॉर्क है उसको कम कर दिया। तो आप देख लो जार बिल्कुल खाली है, जार एक बार भैया पकड़ना आप, जार इन्होंने पकड़ लिया, मैं इसके अंदर ये डाल देता हूँ और जैसे ही मैं इस बटन को प्रेस करता हूँ आप देखना एक बूंद, एक बूंद भी नीचे नहीं गिरेगा। ये देख लो उतना का उतना पूरा जूस है, लेकिन एक बूंद भी नीचे नहीं गिरा। इसके अंदर आप देख सकते, ये देख लो, हाँ ये लक रख लिया, ये नीचे किया और इसको डाल दिया, ये देख लो एक बूंद भी नीचे नहीं गिरा, एक बूंद भी नहीं गिरेगा। अभी इसका फ्लो देखना, जो पहले का भी फ्लो देख लिया, अभी का फ्लो देखो आप कैसे बहुत धीरे धीरे आ रहा है, ठीक है ना, बहुत ही धीरे धीरे आ रहा है। एक बार आप वापस देखना, ये देखो बहुत ही धीरे धीरे आ रहा है, ठीक है। जो कंप्रेसर की स्पीड है 99 पे आपने देख लिया, 50 पे देख लिया, अभी देखते हैं 10 पे कि 10 पे वो कितना पावर के साथ में बाहर निकलता है, क्योंकि कंप्रेसर की वैल्यू तो हर जगह आपको देखनी पड़ेगी। अगर कंप्रेसर लगा हुआ है तो वो वर्कआउट करेगा, नहीं तो नहीं करेगा। तो उसके लिए क्या करते हैं, फिल स्पीड को दबा देते हैं और एडिट और इधर कर देते हैं इसको और इसको कर देते हैं दस पे, और ये हो गया अपना काम कंप्लीट। तो अभी जो अपनी कंप्रेसर की स्पीड है ना, उसको कर लिया अपने दस पे सेट कर लिया। तो अब दस की स्पीड देखते हैं कि दस की स्पीड पे कितना जूस बाहर गिरता है या नहीं गिरता है, या पावर कंप्रेसर की कैसी रहती है। तो उसके लिए मैंने अपने वही एम्प्टी बोतल न्यू ले लेते हैं, ये मैंने अपना न्यू एम्प्टी बोतल ले लिया है और इसको यहाँ पे रखते, कोई दिक्कत नहीं, अभी वो जार रखने की जरूरत नहीं। ये देख लो आप, एक बूंद भी नीचे नहीं गिरेगा, क्योंकि अभी कंप्रेसर का जो पावर है ना उसको बिल्कुल भी कम कर दिया। और इसकी एक्चुअली स्पीड देखनी है ना, अगर आपको बता देता हूँ, आप देखना अभी, अभी स्पीड देखना आप कैसे आ रहा है, जैसे कि बहुत ही बहुत ही स्लो स्पीड के अंदर आ रहा है, बहुत ही स्लो स्पीड। आप देखो स्पीड देखो, और इसको अगर मैं लाइव में स्पीड बढ़ा के देख करता हूं तो आप देखना, अभी आप स्पीड की स्पीड देखना, एक ये स्पीड देखो, एक ये स्पीड थी और दूसरी स्पीड अपने वाली वही पुरानी वाली। पांच पे कर लेते, ऐसा कर लेते, ये पांच पे स्पीड कर लिया, 99 पे स्पीड कर लिया, पांच पे कर लिया, पांच पे स्पीड देखना आप, यानी कि इस मशीन के अंदर एक्चुअल में कंप्रेसर लगा हुआ है, जिससे अपने इसकी जो पावर है उसको कम या तेज कर सकते हैं। मैं एक बार आपको पांच पे वापस बता दूं, आप देखना अभी इसके अंदर क्या झाग बनेगा, झाग बनेगा ही नहीं क्योंकि कंप्रेसर बहुत कम कर दिया, आपका जूस एक परसेंट भी वेस्टेज नहीं होगा। तो आपने देख लिया काउंटिंग होती है, कंप्रेसर लगा हुआ है। तीसरी खूबी उन्हें यह पूछना कि आपकी मशीन ऑपरेट कितने तरीके से होती है, एक तरीके से, दो तरीके से या तीन तरीके से, क्योंकि righthuman की स्पेशल मशीन स्पेशल कंट्रोल के साथ में ये मशीन तीन तरीके से ऑपरेट होती है। और वो तीन तरीके में दो तरीके नॉर्मल है, एक तरीका ए टेक्नोलॉजी से बेस्ट है। अब क्या होता है उसके अंदर मैं आपको वो भी लाइव बता देता हूं। मशीन अपने पीछे ही पड़ी है। सबसे पहले ये मशीन आपकी ऑपरेट होती है इस ग्रीन वाले स्विच से।
किससे ऑपरेट होगी? ग्रीन वाले स्विच से। यानी कि ये मशीन तीन तरीके से ऑपरेट होगी। पहले तरीका जो ऑपरेट होने का है वो है ग्रीन स्विच। आप देख सकते हो ये हर मशीन के अंदर लगा होता है, हर इंडिया के अंदर जितनी भी मशीनें बनती है ना उनके अंदर ये मशीन, ये बटन कंपलसरी है, सभी मशीन में यही बटन लगाते हैं, सब कॉपी पेस्ट चल चल रहे हैं आज के टाइम में। ये बटन, ये पहला पहला यानी पहले एक स्विच से स्टार्ट होगी, एक बार वापस कर लेते हैं। दूसरी ये मशीन ऑपरेट होगी फुट पैडल से, यानी कि आप एक जगह पे कुर्सी लेके बैठ गए और आपके पैरों के नीचे ये फुट पैडल लगा हुआ है, ये पैडल लगा हुआ है, ये जो आप मेरे हाथ में देख रहे हो ये पैडल लगा हुआ है। आप यहाँ पे बोतल डाल दी, आप पैर से ये जैसे इस पैडल को दबाया ये मशीन ऑपरेट हो जाएगी। कैसे ऑपरेट होगी देखना आप। ये मैंने अपना जो फुट पैडल है इसको हाथ में लिया और इसको यहाँ से प्रेस कर दिया, ये ऑपरेट हो गई। एक बार वापिस एक बार कर लेते हैं। ये फुट पैडल है, पैर के अंदर रख दिया है, इसको जैसे ही पैर से यहाँ से प्रेस करेंगे ये हो गई। ये दो तरीके हो गई। और अभी बात करते हैं कि तीसरे तीसरा जो ऑपरेटिंग सिस्टम है वो कैसे काम करेगा। तो वो ए आई बेस्ड टेक्नोलॉजी है। उसके अंदर क्या होगा, आपने एक बार बोतल भर दी या पाउच भर दिया, उसके बाद में दूसरी बार ऑटोमेटिक वो स्टार्ट हो जाएगा। वो कैसे होगा वो आप लाइव एग्जाम्पल के थ्रू समझ जाओगे कि वो कैसे काम करेगा। जैसा कि आप मेरे हाथ में देख सकते हो, ये मैंने बोतल ले लिया है। यहाँ पर पहला तो ये समझ में आ गया, पहला ये मैनुअल है, दूसरा पैर से है और तीसरा यहाँ पे लगा, लगा लिखा हुआ है ऑटो। जैसे इस बटन को मैं प्रेस करूंगा ये ऑटोमेटिकली बोतल भरने के बाद में रुक जाएगी, दूसरी बोतल आएगी, ऑटोमेटिकली स्टार्ट हो जाएगी। वो कैसे काम करते हैं, मैंने ये पहले बोतल लगाई, ये ऑटो वाला बटन दबाया, देखना आप, ये बंद हो गया, ये दोबारा वापस स्टार्ट हो गया। देख लो आप, मैं किसी के भी हाथ नहीं लगा रहा हूं। और ये काम उनके लिए आएगा जो बहुत स्पीड में काम अपना करना चाहते हैं, बार बार बटन दबाने की जरूरत नहीं है अभी उनको। आप ये सवाल उनसे जरूर पूछना कि भैया ये फैसिलिटी आपकी मशीन में है या नहीं है, अगर है तो कैसे है। किसी भी मशीन में ये नई फैसिलिटी होगी, आप देख सकते हो कैसे बहुत ही स्मूथली ये मशीन काम कर रही है।
यानी कि अभी आपकी मशीन तीन तरीके से ऑपरेट होगी। ऑटो में करना है, डायरेक्ट होती रहेगी, आपने जितना टाइम सेट कर लिया, जितना फिलिंग का स्पीड कर लिया है, उसके बाद में वो ऑटोमेटिक करता रहेगा अपना काम, आपको हर बार बटन दबाने की जरूरत नहीं है। पैर से करना है पैर से हो जाएगा, बटन से करना है बटन से हो जाएगा, यानी कि तीन तरीके से हो जाएगा। अब बात करते हैं फोर्थ। फोर्थ खूबी इस मशीन के अंदर क्या है। मैं आपको इस मशीन की फोर्थ खूबी बता देता हूं कि इस मशीन के अंदर ऑटो फिलिंग टाइम सेटअप हो जाएगा। ऑटो फिलिंग टाइम सेटअप हो जाएगा, यानी कि अभी आपको वो नहीं देखना है कि ये पाउच कितने एमएल का है, कितने टाइम तक कंप्रेसर मुझे चलाना है, किस स्पीड में चलाना है, वो नहीं देखना है। आपको बस क्या करना है, जैसे मेरे पास ये बोतल है, इस बोतल को मैं इसके अंदर खाली कर देता हूं। इसके अंदर मैंने ये बोतल को खाली कर दिया है और इसके अंदर जो तीसरा बटन है, तीसरे बटन पे लिखा हुआ है रिकॉर्ड, यानी कि ये टाइम और स्पीड दोनों को रिकॉर्ड करता रहेगा। अभी ये जो रिकॉर्ड वाला बटन हमने क्यों लगवाया है, इसका रीजन ये है कि आपने मशीन ले ली, आपने लेबर को बिठा दिया, अभी लेबर को पता ही नहीं है कि इसका टाइम सेट कैसे करना है, कंप्रेसर की स्पीड, कंप्रेसर को कितने सेकंड तक चलाना है, कितने मिनट तक चलाना है, वो सब झंझट मारी काम है। कोई कोई तो ऐसे रीसेलर हैं जो मशीन कहीं से खरीद लेते हैं फिर दूसरों को बेच देते हैं। आप उनसे पूछो ना कि भैया इसका मुझे 100 एम एल से 200 एम एल करना है, 200 एम एल टाइम सेट करना है, 300 एम एल करना है, 250 एम एल करना है, 5 लीटर करना है, कैसे करना है, तो आपको क्या बोलेंगे, भैया आधे घंटे बाद में कॉल करो, एक घंटे बाद में कॉल करो, अभी इंजीनियर साहब बाहर गए हुए अभी मुझे नहीं आता है, जब आएंगे मैं बात करवाऊंगा। लेकिन ऐसी इस मशीन के अंदर प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि ये मशीन हमने खुद डिजाइन की, हमने खुद बनाई है, इसका जो टाइमर कंट्रोलर हमने खुद बनाया है। इसके अंदर आप लोगों को क्या करना है, कुछ भी नहीं करना है। ये मैंने एम्प्टी बोतल ले ली है। थर्ड वाला जो बटन है आप देख सकते हो, थर्ड वाला जो बटन है इसको मैंने इसको बोतल का लगा के प्रेस कर दिया। ये जितनी देर जूस आएगा ये आगे इतना भरना है, दोबारा बंद कर दिया। अभी दूसरी बार आप जैसे इस मशीन से बटन दबाओगे उतना ही जूस निकालेगा, ना ज्यादा निकालेगा ना कम निकालेगा। ये मैंने बोतल खाली कर दी और इस बटन को मैंने प्रेस कर दिया, आप देखना ये बंद हो गया, ऑटोमेटिकली बंद हो गया। जैसा कि आप लोगों ने देखा कि रिकॉर्ड बटन की सहायता से अपना जो 180 एमएल का जो लीची का बोतल है उसको भर के देखा था। अभी इसी रिकॉर्ड बटन से अपने जो आधा लीटर की जो बोतल है ना, इसको भर के देखते हैं कि इसके अंदर एक्यूरेट कितना आता है, रिकॉर्ड बटन कैसे अपने लिए हेल्पफुल है। और इसके लिए रिकॉर्ड बटन को दबाने से ऐसा नहीं है कि आपका जो कंप्रेसर की स्पीड को कम तेज करना है या टाइम सेट करना है या वॉल्यूम सेट करना है, ऐसा कुछ भी नहीं करना है। ये ऑटो एआई टेक्नोलॉजी ऑटो ले लेगा कि मुझे कौन सा पाउच है, बोतल है, उसके हिसाब से पावर भी ऑटोमेटिक ले लेगा। अगर आपको पावर अपने हिसाब से अप डाउन करना तो वो आप तो कर सकते हो, टॉर्क को बढ़ा सकते हो, कम भी कर सकते हो, लेकिन अगर आप डायरेक्ट रिकॉर्ड वाला बटन लेते हो तो वो ऑटोमेटिक ले लेगा। कैसे लेगा? जैसे कि मैंने ये ये बोतल यहाँ पे रखा और रिकॉर्ड बटन को दबा दिया, ये आ रहा है जूस बाहर, देख सकते हो आप। बोतल के हिसाब से इसका जो फ्लो पॉइंट है वो कम हो गया, आप आराम से देख सकते हो आ रहा है। और अपने को जितना बोतल भरना है, मुझे इतना बोतल भरना है तो इस रिकॉर्ड बटन को मैं बंद कर देता हूँ। ये इतना बोतल दूसरी बार आराम से भर जाएगा, आप देख सकते हो। तो मैं इसी बोतल को इसके अंदर खाली कर देता हूँ और मैं यही बोतल थी अपनी, आप देख सकते हो। तो और इससे आप अभी आप कुछ भी बोल सकते हो, इससे भी मैं कर सकता हूँ या इससे भी कर सकता हूँ। तो सबसे पहले अपने करते इस ग्रीन वाले बटन से दबा दिया, ये अपने आप जब भी जितना जूस हमने रिकॉर्ड बटन में टाइम सेट किया था या उतने में ही ये जूस निकाले, उसे न ज़्यादा निकालेगा न कम निकालेगा। आप देखना ये इतना निकाल दिया आराम से, उतना एक्यूरेट इसने निकाल दिया है, आप देख सकते हो। यानी कि अब पहले अपने इससे देखा था, अभी अपने जो फुट पैडल है उससे देखते हैं। तो ये मैंने लगा दिया और ये दबा दिया, यानी कि ये आपका ऑटोमेटिकली काउंट कर लिया है। यानी कि अभी आपको अलग-अलग डिजाइन के, अलग-अलग शेप के, अलग-अलग एमएल के पाउच के लिए, बोतल के लिए या किसी भी पदार्थ के लिए जो लिक्विड फिलिंग कर रहे हो उसके लिए आपको टाइम सेट करने की जरूरत तो बिल्कुल भी नहीं है। आप वन क्लिक पे आपका जितना डालना है, जितना पावर लेना है, जितना टॉर्क लेना है, सब कुछ एक में ही हो जाएगा। टाइम सेट करने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है। हमारी भी कुछ पुरानी मशीन है जिसके अंदर टाइम सेट करना पड़ता है, लेकिन इस टाइमर में आपको टाइम सेट करने की जरूरत नहीं है, बिल्कुल भी जरूरत नहीं है। यानी कि चार पॉइंट मैंने आपको बता दिए। अब रहेगा पांचवा पॉइंट, क्या आपकी मशीन अपना ख्याल खुद रखती है? यानी कि आपने मशीन काम कर दिया, उसके बाद में वो मशीन ऑटोमेटिकली क्लीन हो जाती है, ऑटोमेटिक उसके अंदर कुछ जैसे जूस है वगैरह है या कुछ भी है तो ऑटोमेटिकली वो क्लीन हो जाती है, साफ हो जाती है, ऑटोमेटिक वॉश हो जाती है, नहीं होती है। तो उसके लिए हमने इस मशीन में स्पेशल फीचर दिया है। ये जो कंट्रोलर है ना, ये ऑटो क्लीन अप का फीचर दिया हुआ, एक बटन दबाओगे ऑटो क्लीन मशीन हो जाएगी। बस आपको क्या करना है, जो जूस में से जो पाइप है उसको निकाल के साफ पानी के अंदर रख देना है और जैसे ही यहाँ से वॉश का बटन दबाओगे वो मशीन ऑटोमेटिक वॉश हो जाएगी। जो कंप्रेसर के अंदर जूस है वो साफ हो जाएगा, जो कंप्रेसर के अंदर जूस के अंदर शक्कर वगैरह वो बिल्कुल एकदम क्लीन हो जाएगी और जहां पर भी जूस के लिक्विड वो साफ हो जाएगा, मशीन एकदम हाइजीनिक हो जाएगी पूरी तरीके से। अभी आपके दिमाग में आ रहा होगा कि ये काम तो मैं इस स्विच से भी कर सकता हूँ, इस पैडल से भी कर सकता हूँ और ऑटो वाले स्विच से भी कर सकता हूँ, क्योंकि उसके अंदर तो जूस निकाल रहा है, पानी निकाल रहा है, लेकिन नहीं, आप बिल्कुल भी यहाँ पर गलत हो। ये जो वॉश वाला सिस्टम हमने किया है ना, ये किस लिए किया है? ये कंप्रेसर को पूरा वॉश करेगा, कंप्रेसर को वाइब्रेट करेगा, उसके बाद में उसको वॉश करेगा। यानी कि ये जो वॉश वाला बटन है ना, ये कंप्लीटली उसको क्लीन कर देगा। आप ये काम यहाँ से यहाँ से वैसा नहीं कर सकते। अब बात करते हैं सिक्स वे वाले पॉइंट की या छठे पॉइंट की। क्या आपकी मशीन ऑलराउंडर परफॉर्मेंस देगी? यानी कि आपकी एक अकेली मशीन आप किसी भी प्रकार के पाउच, बोतल, लीची, अलग-अलग डिजाइन के शेप के पाउच सबको फिल कर देगी, और वो भी बगैर किसी दिक्कत के। और इसके अलावा दूसरे जो भी इक्विपमेंट है वो आपकी मशीन के ऊपर लग जाएंगे। जैसे कि आपको 100 एम एल का पाउच भरना है, भर देगी ये मशीन। 200 एम एल का भरना है, भर देगी। फ्रूट शेप के अंदर भरना है, भर देगी। ढक्कन वाले पाउच भरना है, भर देगी ये मशीन। बोतल भरना है, भर देगी। लीची की बोतल भरना है, भर देगी। क्योंकि इस मशीन के अंदर कंप्रेसर लगा है तो आप इसकी स्पीड को कम ज्यादा कर सकते हो। और दूसरा, इस मशीन के आगे की साइड में जो नोजल लगा है ना, वो बोतल भरने के लिए लगा हुआ है, यानी कि बोतल आप इस नोजल से भर सकते हो। और जो इसके पीछे की साइड में जो नोजल लगा हुआ है वो स्पेशली पाउच के लिए नोजल लगा हुआ है, जिससे आप किसी भी प्रकार के, किसी भी डिजाइन के, किसी भी शेप के, साइज के, किसी भी वॉल्यूम के आप पाउच उससे भर सकते हो। और इससे बोतल वाला है, इससे आप किसी भी डिजाइन का, किसी भी शेप का, अलग-अलग एम एल का आप पाउच भर सकते हो। यानी कि ये मशीन ऑलराउंडर परफॉर्मेंस देगी। आपका जो भी लिक्विड का काम है, जो भी बीवरेज का काम है, सब में ये मशीन आपके काम आएगी। स्पेशली हमने इसका टाइमर कंट्रोलर बनाया है। अब बात करते हैं सातवें पॉइंट के बारे में कि इस मशीन की सातवीं खूबी क्या है। सातवीं खूबी इस मशीन से थोड़ी सी हटकर है, क्योंकि इस मशीन के साथ में जो आपको इक्विपमेंट मिलेंगे ना, वो बहुत ही बेहतरीन तरीके से काम करने वाले हैं। पहला रहेगा थ्री लाइन का स्पेशल सीलर, यानी कि अभी जो आपका पाउच है ना, सिंगल लाइन में सील नहीं होगा, डबल लाइन में नहीं होगा, ट्रिपल लाइन में सीलिंग होगा। यानी एक लाइन अगर खराब हो जाती है, दो लाइन खराब हो जाती है, लेकिन तीन लाइनें कभी भी खराब नहीं होगी। और इतना परफेक्टली वो सील होगा कि आप उसके ऊपर दस फुट तक अगर भी पाउच भी रख दोगे तो नीचे वाला पाउच लीकेज नहीं होगा। और आप देख सकते हो कि इसके अंदर जो ट्रिपल लाइन लॉकिंग कैसे होगी, तो ये हम इसी मशीन से लॉक किया, सील किया हुआ है सीलर की सहायता, ट्रिपल लाइन सीलर की सहायता। आप इसमें देख सकते हो तीन लाइनें सीलिंग की हुई है, यानी कि आप आराम से देख सकते हो तीन लाइनें सील की हुई है, जिससे ये जो लीकेज होने का जो प्रॉब्लम है ना, वो बिल्कुल ही खत्म हो जाएगी। आप देख सकते हो इधर साइड में भी तीन लाइनें सील की हुई है, यानी कि इस मशीन से जो सील होगा ना, जो इसके साथ में इक्विपमेंट आ रहा है, इससे सील होगा, उसे ट्रिपल लाइन सीलिंग होगा, कभी भी लीक नहीं होगा, खराब नहीं होगा, आपका एक परसेंट भी पाउच वेस्टेज नहीं होगा। ऐसा नहीं है कि आपने एक हज़ार कर दिया तो दो पाउच खराब हो गए, तीन पाउच खराब नहीं हो गए। इसके अंदर एक लाख पाउच सील करोगे ना, तब तक भी एक भी पाउच खराब नहीं होगा। अब बात करते हैं कि इस मशीन के साथ में जो सेकेंड आपको मशीन मिलेगी वो रहेगा गियर वाला कैपर।
मैं दावे के साथ में कह सकता हूँ या righthuman कंपनी आपको दावे के साथ में कह सकते हैं कि इस कंप्लीट किट के साथ में जो आपको घेर वाला मशीन मिलेगा, वो अगर आप दमदार दो व्यक्ति और दोनों व्यक्ति एक को मशीन को पकड़ लो, दूसरा उसके ऊपर जो डाई रहता है उसको पकड़ लो और मशीन को स्टार्ट कर लो, आप उसको नहीं रोक सकते हो। ये हमारा दावा है, क्योंकि उस मशीन के अंदर हमने स्पेशल गियर सिस्टम लगाया हो, आप उसको नहीं रोक सकते हो। तो मेरे साथ में भैया है महेंद्र भैया, आप देख सकते हो ये जो कैपर घेर वाला है ना, आप इसकी अपने घर पे जब ये पार्सल डिलीवर होगा घेर वाला या इस मशीन के साथ में कंप्लीट किट के साथ में, तो आप इसकी लाइव टेस्टिंग भी देख सकते हो और उसकी वीडियो भी हमें भेज सकते हो। हम उसे यूट्यूब पे भी अपलोड करेंगे कि आप दो व्यक्तियों ने मिला के जब दम लगाया तब भी ये घेर वाला कैपर है आपसे नहीं रुका है। और आप देख सकते हो इस घेर वाले को जो कैपर है यहाँ से महेंद्र ने नीचे से पकड़ लिया है, मैं इसे पकड़ता हूँ ऊपर से, उससे पहले इसको स्टार्ट कर दिया था और ये मैंने
ये स्टार्ट कर लिया है। अब आप क्या करोगे, जब ये आपके पास डिलीवर्ड होता है ना, दो बंदे यहाँ से पकड़ेंगे, ठीक है, और दो बंदे पकड़ेंगे इसको नीचे से, ठीक है, आराम से इसको पकड़ लो और फिर इसको रोकने की कोशिश कर लेना। इसको इसको कित, इसको कित, इसको आप कितना भी रोकने की कोशिश कर लेना, ये नहीं रुकेगा, क्योंकि इसके अंदर हमने गियर डाला है।
आप कितना भी दम लगा लोगे नहीं रुकेगा। आप मेरे
और दूसरी बात इसके अंदर ये कि ये बॉटल के लिए स्पेशल काम में आता ही है। जो अपने फिलिंग मशीन से, बॉटल कैपिंग मशीन वगैरह से ढक्कन देते हैं ना, उनके लिए तो बहुत स्पेशल होता है, क्योंकि जो रिंग आती है ना, वो रिंग कंटिन्यू उसके नीचे आती है, ठीक है, तो वो उसको अच्छे ढंग से उसको प्रेस कर देता है। बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो कैस्ट्रॉल की वगैरह बॉटल की पैकेजिंग करते हैं, हार्पिक वगैरह की पैकेजिंग करते हैं ना, उनके लिए भी ये मशीन एकदम सूटेबल हो जाता है कि ढक्कन चाहे कैसा भी होगा आपका, हाथ से वो टाइट नहीं हो रहा है ना, तो ये मशीन आपका उसको ज़बरदस्ती करके ही छोड़ देगी, मतलब कि ज़बरदस्ती इसको पैक ही करेगी। बहुत ही अच्छा एक्सपीरियंस होगा। और ये आप जब आपके पास ये डिलीवर्ड होता है ना, तब इसकी आप वीडियो हमें भेज सकते हैं। और वापस मैं बताया, ऐसे पकड़ना आपको इसको, दो बंदे इसको रोकने की कोशिश कर लेना किसी भी तरीके से, आराम से इसको, ये रुकेगा नहीं, ये कंटिन्यू अभी भी बहुत टाइट पकड़ा हुआ फिर भी ये घूम रहा है। ये देखो मैंने इसको बहुत टाइट पकड़ लिया, फिर भी देखो कंटिन्यू ये राउंड पे वो कर रहा है पूरी, मतलब कि मैंने ताकत वगैरह लगा दी है। आप भी टेस्टिंग कर सकते हैं जब ये आपके पास डिलीवर्ड होता है तब।
और उन लोगों को खुला चैलेंज है जो कैपर अपना कैपर पंद्रह हजार में बीस हजार में बेचते हैं, उसके बाद में जब उस कैपर को पकड़ देते तो बंद हो जाता है। लेकिन ये कैपर हम ओनली फॉर कैपर मात्र पाँच हजार पाँच सौ में बेचते हैं और फुल्ली गारंटी लेते हैं कि इसको कोई रोक के बता दे। और जो इसका स्पीड है ना वो 20 आरपीएम का है पर राउंड, यानी एक मिनट के अंदर 20 राउंड लेगा। इसकी आरपीएम बहुत ही कम है, जो जितना बोतल कैपिंग के लिए चाहिए ले, और इसकी गारंटी हम फुल्ली लेते हैं। जो बीस हजार पच्चीस हजार में जो कैपर बेच रहे हैं, बोलते हैं गियर सिस्टम लगा हुआ है, वही कैपर हम मात्र पाँच हजार पाँच सौ में देते हैं, वो भी फुल्ली एक साल की गारंटी वारंटी के साथ में। और इसके अलावा इस मशीन के साथ में जो तीसरा इक्विपमेंट आ रहा है वो लीची सीलर मशीन।
अब आपको 10 लाख 15 लाख 12 लाख की लीची बोतल पैक करने के लिए मशीन लाने की जरूरत नहीं है, 10 लाख 12 लाख की मशीन लाने के लिए जरूरत नहीं है। अब इसके साथ में लीची सीलर मशीन आपको बिल्कुल फ्री दी जाएगी, जिसका अगर आप अलग से लेने जाते तो साढ़े छः हज़ार का वो मशीन और उसका रॉ मटेरियल रहेगा, लेकिन इस किट के साथ में आपको बिल्कुल फ्री दी जाएगी। और जो ये लीची सीलर है ना, कुछ इस तरीके से रहने वाला है, यानी कि ये ऑटो एडजस्टेबल है। आपका अगर बोतल बड़ा है या छोटा है तो आप यहाँ से पीछे से इसे खोल के अप डाउन कर सकते हैं। और इसका जो ये लीची सीलर है ना, ये दोनों तरीके से लॉक होगा, यानी बोतल जो आपकी है ना, वो फॉइल लगा हुआ है ना, वो ऊपर से भी सील होगा और साइड से अंदर भी सील होगा। और मैं इसका लाइव इसी मशीन से पैक की हुई बोतल आपको दिखा सकता हूं कि आप देखो, ये यहां से भी सील है और ऊपर से भी सील है, यानी कि ये जो इस मशीन से जो सील होगी ना, जो आपकी बोतल, वो साइड से भी होगी और ऊपर से भी होगी। इसका इस तरह से हमने डाई, जो डाई है ना, वो डिजाइन किया है कि अभी जो आपकी जो लीची की बोतल है ना, वो साइड से भी सील होगी और ऊपर से भी सील होगी। यानी कि इसके साथ में जो इक्विपमेंट मिल रहा है ना, ट्रिपल लाइन सीलर है, तीन लाइन के साथ में सीलर होगा, सील होगा आपका पाउच। केयर वाला कैपर है, आप कितना भी हैवी बोतल है, कितना भी टाइट आपका बोतल है, कितना भी बड़ा ढक्कन है, इससे पैक हो जाएगा। बस आपको अलग अलग डाई बनवानी पड़ेगी, हम आपको बना के दे देंगे। अट्ठाईस से तीस एम एम की डाई इसके साथ में ही आ रही है। और लीची सीलर इतना बढ़िया बना दिया, कॉम्पैक्ट बना दिया, इतना ईजी में बना दिया जिससे आप आराम से यूज कर सकते हो। ऊपर से भी सील होगा, साइड से भी सील होगा, तो लीची की बोतल लीकेज होने की टेंशन खत्म हो गई। और इस मशीन में जो आपको चौथा इक्विपमेंट मिलेगा ना, वो ऑल ओवर इंडिया में ऐसा इक्विपमेंट इस मशीन के अंदर, pouch filling, bottle filling machine के अंदर नहीं मिलने वाला। और वो चौथा इक्विपमेंट रहने वाला है फूड पैडल। यानी कि लोगों के दिमाग में आ रहा है कि मैं मशीन हाथ से ऑपरेट करूंगा, फिर पाउच भरूंगा, फिर ये भी हाथ से दबाऊंगा। गया वो जमाना, वो खत्म हो गया जमाना। अभी आपका दिमाग क्या काम करेगा, मैंने यहां पर ये स्विच को लगा दिया, यहां पे इसे नीचे रख दिया और यहां पे ये लगा दिया और मैं इसे दबा रहा हूं तो जूस निकल रहा है, हाथ से इसे प्रेस कर रहा हूं और मेरा दिमाग कह रहा है कि नहीं, मुझे इसको भी नहीं दबाना है। इस स्विच को दबा दिया, जूस आ गया, यहां से लॉक कर दिया, यानी एक हाथ ही मेरा भी काम आ रहा है, दूसरा कोई भी सिस्टम काम नहीं आ रहा है। यही टेक्नोलॉजी काम आ रही है। पैर से काम लेना है पैर से काम ले लो, हाथ से काम लेना है हाथ से ले लो, यानी सारा सिस्टम इसी मशीन में हो जाएगा। अब बात करते हैं इस आठवें पॉइंट के ऊपर, क्योंकि मैंने आपको बोला था कि टोटली आठ बेनिफिट मैं आपको बताऊंगा, लेकिन एक बेनिफिट और बढ़ गया है, वो भी जस्ट मेरे दिमाग में आया, लेकिन मैं आपको आठवां बेनिफिट आपका इस मशीन का बता देता हूं। ये मशीन हंड्रेड परसेंट तीन फूड ग्रेड स्टील से बनी हुई है और इस मशीन के अंदर जितने भी इक्विपमेंट लगे हुए सारे फूड ग्रेड है, एफएसआई प्रूफ है, जिससे आप जो भी खाने पीने की चीज़ें बना रहे हो वो सेफ रहेगी, हाइजीनिक रहेगी, क्योंकि इसका जो मटेरियल दिया है हमने वो फुल्ली स्टेनलेस स्टील का दिया है, जो नोजल दिया है वो फुल्ली स्टेनलेस स्टील के दिया है और इसके अलावा जो यहाँ पर सील करने के लिए सिलिकॉन दिया है, जिससे आपका पाउच भी खराब नहीं होगा और कंप्लीटली मशीन है ना फूड ग्रेड के अंदर दी हुई है, क्योंकि जो भी हम मशीन बनाते हैं ना वो फूड रिलेटेड रिलेटेड बना रहे हैं, छोटे बच्चों के लिए, बड़ों के लिए, बूढ़ों के लिए बना रहे हैं, आ, उनको खाने पीने वाली सामान बनाने के लिए बना रहे हैं ना, तो फूड ग्रेड मशीन होना बहुत जरूरी है। और हमने righthuman कंपनी ने मिलकर इस मशीन को कंप्लीटली फूड ग्रेड बना दिया, फुल्ली कंप्लीटली स्टील स्टील की मशीन बना दी है। इसके अंदर जो कंप्रेसर लगा हो वो भी फूड ग्रेड का है, अलग पार्ट रॉ मटेरियल लगाओ, सारा फूड ग्रेड लगाओ। और इसके अलावा इस मशीन के ऊपर पूरे एक साल की गारंटी वारंटी मिल रही है। righthuman की कोई सी भी मशीन लेते हो आप, उसके ऊपर एक साल की गारंटी वारंटी आपको मिल जाएगी। अब बात करते हैं नौवें पॉइंट के बारे में। आपने मशीन ले ली, फूड ग्रेड की मशीन ले ली और फूड वाली रिलेटेड आइटम बना रहे हो, लेकिन अगर उसका एफएसआई लाइसेंस आपके पास में नहीं है तो आपके पास सीएमएस ऑफिस से टीम आ जाएगी और बोल देगी भैया एफएसआई लाइसेंस कहाँ पर है, एफएसआई लाइसेंस का नंबर कहाँ पर है, बगैर एफएसआई लाइसेंस के आप माल कैसे बना रहे हो, कैसे बेच रहे हो, किसी को मारने का इरादा है क्या? और दूसरे जितने भी बेचने वाले रीसेलर है, होलसेलर है, मैन्युफैक्चरर है, वो आपको ये बोलेंगे बगैर food related food FSI licence के आपका माल आप आराम से बेच सकते हो, लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। अगर आप लोग फूड रिलेटेड कोई भी मार्केट में बिज़नेस कर रहे हो या बना रहे हो, बेच रहे हो, तो आपके लिए एफएसआई लाइसेंस लेना बहुत जरूरी है। और righthuman कंपनी आपको ये फैसिलिटी देती है कि हम इसी मशीन के साथ में एफएसआई लाइसेंस बना के देते मात्र एक हजार रुपये एक्स्ट्रा लेकर। और अलग अगर आप इस मशीन के अलावा बनाना चाहते हो तो उसका एक साल का चार्ज रहेगा पंद्रह सौ रुपये, जिसमें आपको आधार कार्ड का आगे पीछे का फोटो, आपका पासपोर्ट साइज फोटो, आपके दो मोबाइल नंबर और आपका लाइसेंस किसके नाम से बनाना है उसकी पूरी डिटेल हमें व्हाट्सअप करनी पड़ी पड़ेगी। हम आपको उसका एफएसआई लाइसेंस बना के दे देंगे विद इन पंद्रह से बीस दिनों के अंदर। अब बात करते हैं कि ये मशीन को आप कैसे परचेज कर सकते हैं, कितने में ये मशीन मिलेगी और आपके घर पर ये मशीन कैसे डिलीवर्ड होगी। तो इस मशीन में हमने तीन वेरिएंट रखे हैं। पहला वेरिएंट है इक्कीस हजार का, दूसरा वेरिएंट है पच्चीस हजार का और तीसरा वेरिएंट है तीस हजार रुपए का। इक्कीस हजार का वेरिएंट है वो उन लोगों के लिए है जो ओनली फॉर पाउच का ही काम करना चाहते हैं। उस वेरिएंट के अंदर आपको यही डबल नोजल की मशीन मिल जाएगी, जिसमें एक नोजल आपका पाउच का रहेगा, एक नोजल आपका बोतल का रहेगा। इसके साथ में आपको थ्री लाइन के दो सीलर मिल जाएंगी। थ्री लाइन के टोटली दो सीलर मिल जाएंगे। और इसके अलावा आपको इस मशीन के साथ में 2000 पाउच, चार फ्लेवर, एक लीटर प्रिजर्वेटिव, एक वेलकम किट और इसके अलावा एक कंप्लीटली गाइड बुक आपको इस मशीन के साथ में मिल जाएगी, जिसका टोटली कॉस्ट रहेगा इक्कीस हज़ार रुपये। इसके अंदर आपका courier charge, GST, packing charge सब कुछ इंक्लूड है, आपको अलग से कुछ भी नहीं देना है, जिसमें आपका तीन हज़ार रुपये एडवांस रहेगा, बाकी का अठारह हज़ार रुपये कैश ऑन डिलीवरी रहेगा। अब बात करते हैं दूसरे वेरिएंट की। तो जो दूसरा वेरिएंट रहेगा वह उन लोगों के लिए रहेगा जो पाउच का और बोतलों का, जो ढक्कन वाली बोतलें होती है उनका एक साथ में काम करने वाले, तो उनके लिए इस मशीन में आपको ये मशीन आपको यही रहेगी। इसके अलावा इस मशीन में आपको एक सीलर मिल जाएगा, सीलर की क्वांटिटी एक हो जाएगी। उसके साथ में आपको एक घेर वाला कैपर मिल जाएगा बोतल के ऊपर ढक्कन लगाने के लिए। दूसरा आपको तीसरी आइटम 2000 पाउच मिल जाएंगे, चार फ्लेवर मिल जाएंगे, एक प्रिजर्वेटिव मिल जाएगा, एक वेलकम किट मिल जाएगा और इसके अलावा आपको एक गाइड बुक मिल जाएगी जो कि एक कंप्लीट रहेगा, मात्र पच्चीस हजार रुपये, तीन हजार रुपये एडवांस रहेगा, बाकी का बाईस हजार रुपये कैश ऑन डिलीवरी रहेगा। और इसका जो तीसरा वेरिएंट रहेगा वो रहेगा मात्र तीस हजार रुपये, जिसके अंदर आपको एक लीची का सीलर मिल जाएगा, एक आपको थ्री लाइन का सीलर मिल जाएगा और एक आपको घेर वाला कैपर भी मिल जाएगा। और इसके अलावा 2000 पाउच, चार फ्लेवर, एक लीटर प्रिजर्वेटिव, एक वेलकम किट, एक फार्मूला बुक, एक सारा सब कुछ साथ में मिलेगा। और जो हमारे तीनों ही वेरिएंट है, चाहे इक्कीस हजार का हो, पच्चीस हजार का हो, तीस हजार का हो, सबके अंदर दो फूड पैडल बिल्कुल फ्री मिलेंगे। कोई सी भी वेरिएंट के अंदर फूड पैडल आपको साथ में ही मिलेंगे। अब आपके दिमाग में आ रहा होगा कि इसको मुझे मंगवाना कैसे, तो आपको हमारे वीडियो के नीचे आ, लगातार मोबाइल नंबर शो हो रहा है, उस नंबर पे आप कॉल कीजिए, उन्हें व्हाट्सअप कीजिए, डायरेक्ट वहां से अपना ऑर्डर बुक कीजिए। ऑल ओवर इंडिया में हमारी सर्विस बिल्कुल फ्री रहेगी, कोरियर चार्ज, जीएसटी सब कुछ इंक्लूड है। ये आपके घर तक पहुंचाने का चार्ज है इक्कीस हज़ार, पच्चीस हज़ार, तीस हज़ार। आप अपने इन्वेस्टमेंट के हिसाब से आप किस लेवल का काम करना चाहते हैं उसके हिसाब से आप इसका प्राइस अपने अकॉर्डिंगली चेंज करवा सकते हैं कि मुझे इक्कीस हज़ार का हज़ार का चाहिए, पच्चीस हज़ार का चाहिए, तीस हज़ार का चाहिए। और उसके बाद में इसका जो रॉ मटेरियल रहेगा वो मात्र आपका पाउच का रेट रहेगा मात्र 95 पैसा और जो फ्लेवर का रेट रहेगा मात्र दो सौ रुपये पर पीस बोतल का रहेगा। ये सारा जो भी मैं रेट बता रहा हूँ ये आपके घर तक पहुंचाने का है। और इसके अलावा आप व्हाट्सएप पे अगर कॉलिंग नहीं करना चाहते हो, कॉल नहीं करना चाहते हो, तो आप हमारी एप्लीकेशन है, वेबसाइट है, वहाँ से डायरेक्ट बुक कर सकते हो। वहाँ पर भी आपको तीन हज़ार रुपये एडवांस रहेगा, बाकी का कैश ऑन डिलीवरी रहेगा।
और दूसरा रॉ मटेरियल भी वहीं से डायरेक्ट बुक कर सकते हैं। और अगर आपको लगता है कि मुझे पूरा जो कंप्लीट सेटअप है वो ईएमआई पे करवाना है तो आप पूरा कंप्लीट सेटअप ईएमआई पे भी करवा सकते हो। उसके लिए आपके पास क्रेडिट कार्ड होना अनिवार्य है। और इसी प्रकार नए नए बिज़नेस आइडियाज, कॉन्सेप्ट और हमसे जुड़े रहने के लिए आपका तहे दिल से धन्यवाद।